दोस्तों MIUI 10 का ग्लोबल लॉन्च Xiaomi ने इंडिया में कर दिया गया है, लेकिन हाँ इसका भी अपडेट नहीं आएगा। लेकिन MIUI 10 में आपको कौन से फीचर्स मिलेंगे, ये किन फोन्स में आएगा और आपको जो अपडेट है वो कब मिलेगा, ये सारी बातें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं कि जो MIUI 10 उसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है। तो सीधी बात है कि जो MIUI 10 है वो MIUI 9 से ज़्यादा फास्ट है। इसका मतलब सीधे यही है कि आपका फ़ोन ज़्यादा जल्दी चालू होगा और जो ऐप ओपनिंग टाइम है ना, मतलब वो ज़्यादा होगा। यानी कि अगर आपको इंस्टाग्राम पर कोई फोटो पोस्ट करनी है तो वो कुछ मिली सेकेंड आप जल्दी कर पाएंगे। तो ये एक फास्ट थोड़ा सा इन्होंने बना दिया है। लेकिन जो थोड़ा बहुत जो चेंज किया इन्होंने वो किया है डिजाइन में। जैसे कि इसके अंदर आपको सॉफ्टवेयर की इसका ऑप्शन मिलेगा। वैसे ये जो ऑप्शन रहेगा ये बेजललेस स्मार्टफोन जैसे Mi Mix 2 और जो Mi Mix 2S आया है उसके लिए किया गया है, और जो अपने 18:9 एस्पेक्ट रेशियो वाले जो फोन्स आ रहे हैं उनके लिए। लेकिन इतना ही नहीं, ये जेस्चर्स को भी सपोर्ट करता है और ये जो जेस्चर्स का जो कंट्रोल है ना, ये काफी हद तक Android P जैसा है, या फिर मैं कहूँ जो iPhone 10 लॉन्च हुआ था जैसा आपको उसमें जेस्चर मिलते थे वैसे ही जेस्चर्स का सपोर्ट आपको MIUI 10 में भी देखने को मिलेगा। तो ये एक छोटा सा चेंज उन्होंने डिजाइन के अंदर किया गया है। और जो बड़ा चेंज इन्होंने डिजाइन के अंदर किया गया है ना, वो रिसेंट ऐप्स में किया गया है, क्योंकि अभी जो रिसेंट ऐप्स आते हैं वो नॉर्मल कार्ड्स जैसे आते हैं, जैसे आपको Android P में भी शायद देखने को मिलेंगे। लेकिन इस बार इन कार्ड्स को थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है और इसे वर्टिकली अलाइन कर दिया गया है। जैसे कि इनकी नोट्स ऐप होती है ना Xiaomi के जो MIUI में, काफी हद तक वैसा ही है। यानी कि एक लिस्ट होगी, उसके अंदर आप ऐप्स को मेमोरी से हटा पाओगे और ऊपर नीचे इजीली ट्रेवल कर पाओगे और एक ऐप को दबा के कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी ले पाओगे। तो जो एप्लीकेशंस रहती है वो आपकी पूरी स्क्रीन पर आ जाएंगी। तो एक काफी एक अलग चीज है और एक इंटरेस्टिंग चीज है। तो ये देखना होगा कि एक्चुअली में जो रिसेंट ऐप्स जो है वो एक्चुअली में काम कैसे करती है। और इन्होंने थोड़े बहुत चेंज किए, जो ऊपर की तरफ से जो नोटिफिकेशन ड्रॉअर आता है, जो नोटिफिकेशन का स्टाइल होता है वो चेंज कर दिया गया है, और जो ऊपर से जो क्विक टॉगल्स आते हैं उनके डिजाइन को भी काफी हद तक चेंज कर दिया गया है। जो क्विक टॉगल्स और नोटिफिकेशन है ना, ये काफी हद तक जो Android P का जो बीटा आया था ना, ये वैसे ही देखने को मिलते हैं। तो ये काफी हद तक जो MIUI 10 है जो Android P से ही इंस्पायर्ड लगता है। तो ये भी काफी एक इंटरेस्टिंग चीज है कि भले ही आपको Android P का अपडेट ना दे Xiaomi, लेकिन आपको उसके जैसा दिखने वाला कुछ ना कुछ सिस्टम तो मिल ही जाएगा। और एक और जो चेंज किया है ना Xiaomi ने, वो किया है साउंड्स में। यानी कि इसके अंदर जो साउंड्स होती है, जैसे नोटिफिकेशन आया आपको, यानी आपने कुछ डिलीट किया या जो अलार्म लगाया अगर आपने फोन में, तो उसके लिए नेचुरल साउंड और जो एम्बियंट साउंड रहती है ना आपके आसपास की, वैसी साउंड को यूज किया गया है। एक एग्जाम्पल लेता हूँ आपको, जैसे कि मान लीजिए कि अगर आपको कोई नोटिफिकेशन आया तो उसके अंदर आपको वाटर ड्रॉपलेट की साउंड मिलेगी। इसका मतलब यह कि एक पानी की बूंद किसी कटोरी में या फिर किसी पानी के अंदर गिरे तो उसके अंदर जिस टाइप की जो साउंड आएगी ना, वैसे आपको नोटिफिकेशन के अंदर भी साउंड मिलेगी और हर ऐप के लिए अलग थोड़ी सी डिफरेंट साउंड होगी। तो इस चीज को भी इंट्रोड्यूस किया गया है। और अगर आप किसी ऐप को डिलीट करते हैं, अनइंस्टॉल करते, कोई फोटो डिलीट करते हैं, तो जैसे किसी रेगिस्तान में सैंड की जो साउंड आती है ना, ये काफी हद तक वैसी साउंड है। तो ये केवल एक छोटा सा चेंज है, थोड़े बहुत साउंड की नोटिफिकेशन की ऑडियो में चेंजेस किया गया है। लेकिन ये सारी अभी तक की जो बातें मैंने आपको बताई ये सारी छोटी हैं। और जो सबसे बड़ा फीचर जो MIUI 10 में इंट्रोड्यूस किया गया और जिसके लिए आप सभी को वेट करना चाहिए ना, वो है AI portraits. इसका मतलब यह है कि आप अपने फोन के सिंगल कैमरा का यूज करके ही अगर उसमें MIUI 10 आ गया है आपके फोन में, तो आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से पोर्ट्रेट फोटोग्राफ यानी बैकग्राउंड ब्लर, जो DSLR वाली जो फोटोग्राफ्स आती है जिससे पीछे का बैकग्राउंड ब्लर हो जाता है और जो बोके आता है, वैसी फोटोग्राफ्स आप MIUI 10 के कैमरा स्टॉक कैमरा से ले पाएंगे। और हाँ, ये सेल्फी के लिए भी काम करेगा, यानी कि सेल्फी पोर्ट्रेट्स को भी ले पाएंगे। और ये सिंगल कैमरास अगर आपके रियर में पीछे की तरफ फोन में तो ले पाएंगे। और Xiaomi ने अपने डेमो में ये भी दिखाया कि जैसे जो Redmi Note 4 है उसके अंदर सिंगल कैमरा आता है तो वो भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज करके पोर्ट्रेट फोटोग्राफ्स को ले सकता है। और वहीं जो Redmi Note 3 है वो भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज करके पोर्ट्रेट फोटोग्राफ्स को ले सकता है। और हाँ, ये MIUI 10 का फीचर रहेगा और MIUI 10 का अपडेट जिस भी फोन के अंदर आएगा इंडिया के अंदर, तो उन सारे फोन्स के अंदर आपको ये फीचर देखने को मिलेगा। तो ये बहुत ही अच्छी इंटरेस्टिंग बात है। और इसके अलावा कुछ एक्सक्लूसिव चीजें भी है जो इंडिया के लिए MIUI 10 के अंदर आएंगी, जैसे कि MI की म्यूजिक ऐप, इसके अंदर भी थोड़े बहुत चेंजेस कर दिए गए हैं। ये एक ऑनलाइन म्यूजिक स्ट्रीमिंग की ऐप है जिसका आप यूज कर सकते हैं। MI video की ऐप है, ये भी एक ऑनलाइन वीडियो देखने वाली ऐप है। अगर आप ये ऐप अभी भी अवेलेबल है और ये MIUI 10 के साथ थोड़ी एडवांस हो जाएगी और इसके अंदर आप ऑनलाइन वीडियोस देख पाएंगे। एक और जो चीज़ Xiaomi ने काफ़ी अच्छी की है MIUI 10 में, वो की है MI browser में। जैसे कि इसके अंदर जब भी आप MI browser को खोलेंगे तो इसके अंदर आपको कई सारी छोटी छोटी ऐप्स देखने को मिलेंगी। ये एक्चुअली में प्रोग्रेसिव वेब ऐप्स हैं, यानी कि MI browser के अंदर ही एक वेब बेस्ड एप्लीकेशन है। अब सीधी भाषा में अगर मैं बात करूँ तो अगर आपके फ़ोन के अंदर ओला, उबर या फूड पांडा, स्विगी जैसी कोई ऐप नहीं है तो अगर आप इसको खोलेंगे तो इसके आइकन बने आएंगे, तो आप डायरेक्टली टैप करके ही इन ऐप्स का यूज़ कर पाएंगे। जैसे कि अगर आपने ओला की ऐप देखी तो ओला की ऐप को टैप करो और डायरेक्टली आप अपने लिए टैक्सी बुक कर पाएंगे। तो ये सारी जो वेब ऐप्स रहती है इसको अपने ब्राउजर के अंदर ही इंप्लीमेंट कर दिया है Xiaomi ने MIUI 10 के MI browser के अंदर। और एक और फीचर को जो ऐड किया है वो किया है कैमरा के अंदर Paytm के QR code को। जैसे कि अगर आप Paytm का अगर QR code को स्कैन करते कैमरा ऐप से ही तो ये डायरेक्टली आपकी Paytm की ऐप को ही खोल देगा। और जो MI messaging app है उसके अंदर भी थोड़ा बहुत चेंज किया गया है। अगर मान लीजिए अगर आपको IRCTC की तरफ से कोई टिकट आता है तो डायरेक्टली MI message की ऐप में ही आपको लिंक मिल जाएगा उसकी वेबसाइट या फिर उसकी ऐप को ओपन करने का। यानी कि अगर आपको कभी बैंक से अगर SMS आता है तो बैंक की वेबसाइट और उसकी ऐप ओपन करने का आपको डायरेक्ट आपको नीचे बटन ही मिल जाएगा। तो ये भी काफी एक इंटरेस्टिंग चीज है। तो ये कुछ एक्स्ट्रा फीचर जो थे वो इंडिया के लिए यूज किए गए हैं और ओवरऑल यही है MIUI 10। और इनमें से जो मुझे सबसे अच्छा फीचर लगा है वो है पोर्ट्रेट मोड। और सबसे अच्छी बात ये लगी कि जो पोर्ट्रेट मोड है वो Redmi के सीरीज के फोन के अंदर भी आएगा, यानी कि अगर आपने कुछ समय पहले 5-6 हज़ार का भी फोन खरीदा है Xiaomi का तो उसके अंदर भी आपको AI portrait मिल जाएगा। तो ये काफी अच्छी बात है। तो अब बात करते हैं कि आखिरकार ये किन फोन्स में आएगा। तो जो MIUI 10 है ना वो अभी केवल बीटा में ही है, यानी कि लोग केवल इसको डाउनलोड कर सकते हैं इंटरनेट से और अपने फोन के अंदर बीटा की तरीके से यूज कर सकते हैं। ये अभी ऑफिशियली नहीं हुआ है। तो जो बीटा का जो रोल आउट है वो जून में स्टार्ट होने वाला है और वो धीरे धीरे सबको मिलेगा। और जब बीटा का जब रोल आउट कंप्लीट हो जाएगा तभी नॉर्मल डिवाइसेस को आएगा। तो आखिर बात कर लेते हैं कि पहले किन डिवाइसेस को आने वाला है। तो जैसे कि Mi Max, Mi Max 2, Mi 3, Mi 4 और Mi 5 ये इनको मिलेगा। और जो पिछले साल जो Mi Mix 2 release हुआ था उसके अंदर आएगा। और Redmi series के बारे में बात करें तो Redmi Note 5 के अंदर आएगा, Redmi Note 5 Pro में आएगा, Redmi Note 4 में आएगा और Redmi Note 3 जो 2016 में रिलीज हुआ था उसके अंदर भी आएगा। यहाँ तक कि Redmi 5, Redmi 5A, Redmi 4, Redmi 4A, Redmi 3S, Redmi 3S Prime, और जो आज Redmi Y2 release हुआ है उसके साथ भी, और जो Redmi Y1 और जो Redmi Y1 Lite थे उनके साथ भी होगा। और जो बीटा का जो अपडेट है वो धीरे धीरे मिड जून से स्टार्ट होगा। पहले MI के डिवाइसेस को मिलेगा, फिर Redmi Note series के डिवाइसेस को मिलेगा, फिर Redmi के सीरीज के डिवाइसेस को मिलेगा, फिर Redmi Y series के डिवाइसेस को मिलेगा। इस तरीके से बीटा का रोल आउट है। लेकिन ऑफिशियल अपडेट अभी आना कंफर्म है, क्योंकि सीधी बात है कि अभी केवल बीटा का रोल आउट हो रहा है, तो आने वाले 5 से 6 महीने के अंदर आपको अपडेट मिलेगा। और जो Redmi के जो पुराने फोन्स हैं ना, वो समझ लीजिए कम से कम 6 से 8 महीने भी लग सकते हैं। तो अगर आपको अपने फ़ोन के अंदर MIUI 10 चाहिए तो कम से कम आप वेट करो, आपको धीरे धीरे आप सभी को अपडेट मिल ही जाएगा। और मैं यहाँ कम्युनिटी के पेज पे पोस्ट भी करता रहूँगा कि इस फ़ोन को कब अपडेट आने वाला है, तो इसलिए आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आप बताओ कि आपको MIUI 10 का कौन सा फीचर सबसे ज़्यादा अच्छा लगा नीचे कमेंट में। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.